Hello everyone, welcome to Shweta Patwasrecipe. आज हम बनाएंगे चने दाल और पालक की टेस्टी सब्जी। जब एक ही एक प्रकार की सब्जी खाकर हम बोर हो जाते हैं तो हमारा मन करता है कि क्यों ना कुछ different sabji बनाया जाए। आज हम पालक और चने दाल की टेस्टी सब्जी बनाएंगे, जिसे कि बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है और आपको यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए तो सब्जी बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर एक कप चने दाल को दो घंटे पानी में भिगो दिया था और अब हमने इसका पानी अलग कर लिया है और अच्छी तरह से इसे धो लिया है। अब हम चना दाल को एक कुकर में डाल देते हैं और इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे और दो सीटी आने तक हम इसे पका लेंगे। और दाल पक रही है उस समय तक हम दूसरी तैयारियां कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर कुछ पालक ली है, ये 200 ग्राम पालक है। तो पालक को अच्छी तरह से साफ़ करके हमने धो लिया है और अब हम पालक को कट कर लेते हैं। पालक को हमने कट कर लिया है और अब हमारी दाल भी पककर रेडी हो चुकी है। दाल को हमने कुकर से बाहर निकाल लिया है और इसमें जो पानी है उसे अलग नहीं करना है, इसी ही में रहने देना है। और अब हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में चार पाँच चम्मच ऑयल गरम कर दिया है। इसमें डाल दिया है जीरा, दालचीनी और अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच कलियाँ लहसुन बारीक कट किया हुआ और एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है बारीक कट करके, इसे भी डाल देते हैं। एक हरी मिर्च और अब इसे थोड़ा फ्राई कर लेते हैं, इसका थोड़ा कलर चेंज होते तक। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो यहाँ हमने दो प्याज ली है और प्याज को अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें डेढ़ चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। नमक पहले डाल देने से प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो जाती है और प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ हमने दो टमाटर लिए हैं और टमाटर को अच्छी तरह से पकने देंगे। अभी टमाटर आधे पके हैं, इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। और अब हम टमाटर को अच्छी तरह से पकने देंगे। अब टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं तो इसमें हम पालक की भाजी डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पालक भाजी को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और अब हम इसे ढककर पकाएंगे। तो लगभग सात से आठ मिनट तक हमने इसे पका लिया है और बीच में भी एक दो बार चला दिया था। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, मिक्स कर देते हैं। अब इसमें चना दाल डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे। अब चना दाल को इसमें ज़्यादा नहीं पकाना है, एक या दो मिनट तक ही हम इसे पकाएंगे। और अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और हरा धनिया को अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है तो इसे हमने एक बाउल में निकाल लिया है और इसे प्याज की रिंग्स, टमाटर और धनिया से गार्निश कर दिया है। तो I hope कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.